प्राइवेट अनुभव मिश्रा आपकी सेवा में हाजिर है। सल्यूट सर, गजब ही था ये। Welcome back दोस्तों, स्वागत है आपसे का फिर एक नई वीडियो में। तो को जो लोग कोरियन ड्रामा का वेट कर रहे थे, अब जाकर के उनका वेट पूरी तरीके से कंप्लीट हुआ है, क्योंकि Netflix की कोरियन ड्रामा सीरीज डीपी अब हमारे सामने आ चुकी है, जिसको मैंने पूरी तरीके से देख करके खत्म कर दिया है। और मेरा आज का ये तीसरा कंटेंट है जिसको मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ। तो आपको इस ड्रामा को खत्म करने के लिए आपको टोटल छह एपिसोड देखने पड़ते हैं और जो हर एक एपिसोड की लेंथ है वो एक एक घंटे का राउंड रख करके आपको प्रेजेंट की गई है। साथ साथ इस सीरीज को हिंदी के साथ साथ अदर लैंग्वेज में डब करके प्रोवाइड किया गया है और इसकी जो हिंदी डबिंग है वो काफी अच्छी की गई है। और यहीं पर मैं क्लियर करता हूं कि इस सीरीज की जो रेटिंग वो अठारह प्लस है, क्योंकि इस सीरीज में आपको अच्छी खासी गाली गलौज सुनने को मिलेगी इसके हिंदी डबिंग में भी। साथ साथ इस सीरीज में आपको कुछ एडल्ट कंटेंट भी देखने को मिलते हैं। That mean इस सीरीज को आप अपनी फैमिली के साथ, स्पेशली बच्चों के साथ फॉलो नहीं कर सकते हो। तो इस ड्रामा में आपको एग्जैक्टली देखने को क्या मिलता है और क्या इस पर आपका टाइम देना सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा, बस आज की इस वीडियो में यही एग्जैक्टली मैं आपको बताने वाला हूं। तो बिना लगाए चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। आप अगर बात करें इस ड्रामा के बेसिक प्लॉट के, इस ड्रामा को बिना स्पॉइल के तो इसकी जो कहानी वो फॉलो कर रही है आन जून वो के कैरेक्टर को, जो कि दो साल के लिए मिलिट्री कैंप को ज्वाइन करता है। बट वहां पर जाने के बाद जो उसकी चीजें हैं वो पूरी तरीके से चेंज हो जाती हैं। I mean वहां पर जो सीनियर रैंक के ऑफिसर्स होते हैं वो जूनियर रैंक के जो ऑफिसर्स हैं उनका अच्छा खासा रैगिंग लेते हैं। बट अनफॉर्चुनेट उसकी लाइफ ट्विस्ट लेती है और एक दिन उसको डीपी डिपार्टमेंट, जो कि मिलिट्री का सब डिपार्टमेंट है, उसमें उसको शिफ्ट कर दिया जाता है। और जो डीपी डिपार्टमेंट का वर्क है बस इतना ही कि जो भगौड़े कैंडिडेट हैं जो अपनी ट्रेनिंग को छोड़ करके भाग जाते हैं उनको पकड़ के वापस लाना है। फिर उसी डिपार्टमेंट में उसकी मुलाकात होती है कॉर्पोरल हान के कैरेक्टर से। अब ये दोनों मिलकर के आने वाले मिशंस को कैसे अंजाम देंगे, किस किस को पकड़ के लाएंगे, कैसे पकड़ के लाएंगे, जब पकड़ने जाएंगे तो इनकी कौन कौन हेल्प करेगा, इन्हीं साइडल्स को जानने के लिए आपको इस ड्रामा को शुरू से लेकर के अंत तक देखना पड़ता है। तो अब अगर बात करें इस सीरीज के ड्रामा की, तो इस सीरीज के ड्रामा जो आपको प्लॉट देखने को मिलता है, जो आपको कहानी देखने को मिलती है, लिटरली में काफी इंटरेस्टिंग है, काफी जबरदस्त है और जिस हिसाब से उसको प्रेजेंट किया गया है वो आपको आसानी से कनेक्ट कर लेती है और स्पेशली आप हर एक कैरेक्टर के साथ ऑलमोस्ट अच्छे से कनेक्ट हो जाते हो, जो कि मेरे हिसाब से इस सीरीज के कॉन्सेप्ट के लिए एक काफी अच्छी चीज थी। आन जून ओ के कैरेक्टर को जिस हिसाब से इस सीरीज में एक्सप्लोर किया गया है, जिस हिसाब से उसके सॉफ्ट कॉर्नर को एक्सप्लोर किया गया है और जिस हिसाब से उसके इमोशंस को हर एक कैरेक्टर के लिए प्रेजेंट किया गया है और स्पेशली जो कॉर्पोरल हान के साथ उसकी केमिस्ट्री को प्रेजेंट किया गया है वो डेफिनेटली आपको एंटरटेन करती है। कॉर्पोरल हान के कैरेक्टर को इस हिसाब से प्रेजेंट किया गया कि वो जब जब स्क्रीन पर आता है वो आपको अच्छा खासा एंटरटेन करता है। I mean उसके जो ह्यूमर्स है, जो उसके कॉमेडी के सीन्स हैं, वो डेफिनेटली आपको एंटरटेन करेंगे। सीरीज में आपको ज्यादा एक्शन सीक्वेंस देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन जितने भी एक्शन सीक्वेंस देखने को मिलते हैं वो आपको हंड्रेड परसेंट एंटरटेन करते हैं। और जो आपको hand to hand combat fight देखने को मिलती है, जिस हिसाब से उनकी कोरियोग्राफी करके आपको प्रेजेंट की गई है वो डेफिनेटली आपको थ्रिल प्रोवाइड करती है। साथ साथ इस सीरीज में आपको जो कॉमेडी देखने को मिलती है उसको सिचुएशंस के साथ काफी अच्छे से मोल्ड करके प्रेजेंट किया गया है। बाकी अगर बात की स्क्रीन प्ले की, तो स्क्रीन प्ले का जो पेस है वो काफी अच्छा है, जिसकी वजह से आपको ये सीरीज बोर नहीं करती है और स्क्रीन पे एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर रन होता रहता है, जिसकी वजह से वो आपको कुछ ना कुछ नया प्रेजेंट करता रहता है। बाकी इस सीरीज का जो कलर ग्रेडियंट है, जो आपको बैकग्राउंड म्यूजिक सुनने को मिलता है या फिर जो सॉन्ग सुनने को मिलते हैं, वो काफी अच्छे हैं। चलो बात करते हैं कि आपको इस ड्रामा को देखना चाहिए या फिर नहीं देखना चाहिए ज्यादा टाइम न लेते हुए, लेकिन उससे पहले मैं आपको इस ड्रामा की कुछ कमियां बताता हूं। तो देखो, अगर आप कोरियन ड्रामास देखना पसंद करते हो और उस ड्रामा से आप एक्सपेक्ट करते हो कि उसमें आपको ढेर सारा रोमांस देखने को मिलेगा, ढेर सारा आपको फैमिली ड्रामा देखने को मिलेगा, ढेर सारा आपको सिचुएशनल कॉमेडी सीन्स देखने को मिलेंगे, ढेर सारे आपको इमोशन सीन्स देखने को मिलेंगे, तो यहीं पर मैं क्लियर करता हूं कि इन सारे डिपार्टमेंट में ये ड्रामा आपको डिसअपॉइंट कर सकता है, क्योंकि इस ड्रामा में आपको रोमांस, कॉमेडी, फैमिली ड्रामा, ये जो सारी चीजें वो लिमिटेड पोर्शन में देखने को मिलती हैं। साथ साथ इस ड्रामा में जो आपको कैरेक्टर देखने को मिलते हैं उनको केवल सरफेस लेवल तक ही डेवलप किया गया है। That means आपका उनके साथ उतना इमोशनल कनेक्शन डेवलप नहीं हो पाता है। बट इन सारी चीजों को हटा करके अगर आप कोरियन ड्रामाज में एक अलग तरह की स्टोरी को टेस्ट करना चाहते हो, एक अलग तरह के कॉन्सेप्ट को देखना चाहते हो, तो डेफिनेटली मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इस चीज को एक बार चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज अगर आप इस ड्रामा को मिस कर दोगे तो आपका कुछ भी नुकसान नहीं होगा। बाकी अगर बात की मैं तो मैंने इस ड्रामा को अच्छा खासा एंजॉय किया है। इसमें जो मुझे कॉमेडी देखने को मिली, जो कॉमिक टाइमिंग देखने को मिले, जो ह्यूमर्स देखने को मिले या फिर जो सिनेमेटोग्राफी देखने को मिली, वो मुझे काफी अच्छी लगी है। तो इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए मैं इस सीरीज को रेट करूंगा three point five out of five star. तो अगर आपने इस सीरीज को देख लिया तो कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना कि आपको ये सीरीज कैसी लगी है। और इनकेस अगर आपको मेरी आज की वीडियो कहीं से भी अच्छी लग गई तो इस वीडियो को लाइक कर दो। ऐसी वीडियोस देखना पसंद है चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं फिर से मिलता हूं नई वीडियो में। Till then bye bye.